कि चंद्रु साहब आपका ख़त आया है मेरा ख़त मुझे ख़त पेजने वाला कोई नहीं है नहीं साहब आपका ही है लखनपूर से किसी कृष्ण प्रसाद न भेजा है मुझे अभी अभी पता चला कि तु फॉज में हैं मैं आज कर लखनपूर में नहीं हूँ शहर में उस दर्दनाद वार्दाद के बाद मैं लखनपूर नहीं गया चंद्रु तेख बगर अपने आविन के बगर मैं कहला है क्या करूंदा बखनाद नहीं है कुछ। कि अगर किसीने चंद्रों पर हाथ अटाया तो जान निकालूगा चल्ट कि चंद्रों सच बोर रहा हूं मैं यह तो नहीं जानता कि तेरे दिल में अभी आर्विन दो उसके परिवार वारों के लिए कोई गिला है या नहीं एक रिक्ता जरूर जानता हूं कि उनके दिल में तेरे लिए कोई गिला शिक्पा नहीं है इसलिए कह रहा हूं एक पार तु मैं दोस्त मैं बहुत देखने से पठाके नहीं देंगे जरा रोने की शकल बनाना खेलो बेटी खेलो आ अर्विन बेटी वो बच्चे देख रहे हैं उन्हें भी पठाके दे दो नहीं दोंगा दे दोना तुम लोग अंदर आ जाओ येस मैंने कहा ना तुम्हें दूसरा दिलवा दूँगी अमृता तु बहुत जिद्धी हो गई है कहा ना दूसरा दिलवा दूँगी देखा तुमने छोटा बच्चा है लेकिन फिर भी अपना खेलोना तुम्हें दे दिया अच्छे बच्चे ऐसी होते हैं तुम्हारे तरह ने सुन्होँ तुम्हारा नाम क्या है बिटा बताओ ना तुम्हारा नाम क्या है छोटो तुमसे नाम पुछा तो तुम्हारा भाई बता रहा है तुम क्यों नहीं बताते यह बोल नहीं सकता गूंगा है आपरिता पुरता आपरिता आपरिता को यागन मेरी बेटी को बचाओ आपरिता बचाओ मेरी बेटी को बचाओ कि ड़क्टर साब ड़क्टर साब यह पानी में गिर गए इसको बचा लिए नर्स हरिया आप जो कि अ कि अ अब रहा है मेरी बच्चे प्रिद मत किजिए मैडम आपके बेटी को पुछ नहीं होगा आप बाहर वैट कीजिए कि अ कि अ प्लेश जरा है टी साबत्री देखें आप में ने को प्याव कि अ मेरी बच्चे देखें आप में बहार ले जाएए फिकर करने की कोई जोड़ा है मुझे आपना काम करने तुझे कि कि डरो माद कि साबत्री कि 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 मेरी बच्ची कि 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 अच्छू अच्छू कि यह क्या कि आपने इतनी लापरोई सब चलते आटो से उतर गए अरे मैं तेरे आटो में चढ़ाई कब था जो आब उत्रू है ऐसा तूह आदमी है कि क्या है रेलेश्येशन के बाहर जिस सापका अडर्स बताके सामान रखकर मैं बैठने ही वारा था कि तुरे गाड़ी ना भाई पिच्छान बे रूपिय है आप बड़े दिल वाले लगते हैं उपर से कुद देंगे तो खुशी खुशी ले जाऊंगा अच्छा थोड़ा पास आओ बढ़िया ट्रेस है किसानों ना अत्मे थेकी ये लीजिए कॉफी वारा को पाले पानी लाओ माजी माजी मा पाले लिए क्या लाए हो यह क्या मैंने सोचे कोई विश्की की बात लोगी यह तो पानी यह चल्ड़ा वाँ पानी तो बहुत मीटा कहां से खरीदा खरीदा नहीं अंकल किसी ने गाड़ी की टाइलेट में छोड़ दिया था मैं आपके लिए उठा के लाए हूँ गदा सरी का एक रिपा अभी तक यह पागल पन नहीं छोड़ा पईदाईशी आदा ते कहां से जाएगी कैसे आ अब लोग इसे मिलने ही पाऊंगा इसलिए सोचा एक बार मिल लू रहे से अरविंद और चंदुरु कहां है वो दोनों मंदिर गये हैं तुम ना हाथ हो के तयार हो जाओ अमृता जब कॉले जाएगी तो तुम्हें भी छोड़ देगी जाओ ना अमृता इसकी तेज मत कलाओ प्लीज आज काड़ी रोको प्लीज तैंक्स माई कैसे रही मेरी ड्राइव अच्छा हूँ अस्पताल जाने से बच गया अरे यह क्या यह जगा तो रूखा सुखा पड़ा है पावंदी लगाई है लड़कियों पर एक भी लड़की नजर नह जाइन मारना तो दूर तड़क पर चलने वाली लड़कियों को आँख उठा कर भी नहीं देखता ऐसी पेरण जगा पर तेरा भाई क्यों आया होगा ही सोच रहा हूँ आज अक्टूबर तीस है भूल गए छोटू का श्राद वो दोनों आज यह उसी के लिए आए है भाईया यह तो बता अशाद किसका है मेरे छोटे भाई का यह चंद्रू अभी तक तुछोटू को भूल नहीं पा रहा है ना चाहे कितने भी बरस बीच जाए मैं छोटू को भूल नहीं सकता या लू कि संसर है उन्हां थे थैंसमिलें तुम्हां दोशेंट प्रसान आए है व क्रपा आया है व क्रपा नहीं सकते सकते हैं चोटू का खोगए होग शेर में को गिसा चल रहा है कि रोक वल्ला क्या था हाँ जूही चावला नहीं कि रोक वल्ला वो क्या होता है कम आन यह भी नहीं जानती और कॉलेज में अड्मिशन मिल गया पहले यह सीख लो बाद में कॉलेज तुम लोग यहीं रुको मैं इन लोगों को स्पेशल ट्यूशन देख रहा था हूं ठीक है आ गिरोक वल्ला का मतलब है तुम सब इसने अपना गिरोक वल्ला अभी तक नहीं छोड़ा तू बालों से शुरू करते हैं और वो गिरोक वाला से पता नहीं तुम लोग कब मुसीबत में पड़ोगे बिना रिस्क के लाइफ बिना छपाई के पेपर की तरह है बिना जिप अब बात करनी है कैसे पेश आना है अमर्ता को पता होना चाहिए ना उसने अपने मन में मेरे लिए अजिव अजीब से खयालत बना रखे है यार यार यानि वो तुमसे घिरोक वाला कहती है तुभूल रहा कि वो हम दोनों की दोस्की बहन है उसे यसे खयाल नहीं आने चाह रहा है मुझे लड़कियों की ग्यालियां बड़ी आसानी से हजब हो जाती है खरे सब छोड़ो पिलहाल तुझे अमर्ता से पीछा छुडवाना यहीं ना हाँ यार लड़कियों के दिल में जगे बनाना बहुत मुश्किल है लेकिन खाली कराना बहुत आसान है अमर्ता त तो पहना ही नहीं है फ्रेम थोड़ा छोटा होता तो चेरे के साथ मैच करता मेरे दोस्त का बड़ा शोरूम है साथ चलो तो लेटेस्ट चश्मा दिला दूगा अरे छोड़ना लड़कियों की खुबसूरती को अप्रिशेट नहीं किया तो उन्हें बुरा लगेगा ज्या मन्जूर नहीं तो कैसा चलेगा इस यदू आ कि अधर चंद्रू वह सब मुझे देखकर हस रही है जोकर को देखके तो हसेंगे ना वह वाली हसी नहीं यह प्रेम की हसी है प्रेम की हसी है प्रेम की यह हसी मेरे लिए है हां तेरे लिए मैंने सोचा मेरे लिए देखो कैसे देख रही है मुझे नजरों से इन्वाइट कर रही है तो फिर सोचता क्या है प्रोसीड आइस क्रीम खिला के पटाऊं या फिल्म दिखा के पटाऊं फिल्म देखते हुए आइस क्रीम खिला के पटाना वो है ना तेरे दे इसका क्या मतलब है गिरोकवल्ला तुम मुझे गिरोकवल्ला नहीं समझी गिरोकवल्ला इसको उल्टा करो लव करोगी तुम मुझे लव करोगी तो अब बोलो फिल्म देखने चलेंगे या आइस्क्रीम पार्ला तुम्हारे घर चलेंगे तुम अर्विन दो ना वो दोनों चंद्रो और कृष्ण प्रसाद है न हमारा नाम तुम कैसी जानती हो तुम्हारी बहन अम्रिता हमारी क्लास्मेट है के अअय सवक्तर पिरा कृष्ण करा के अममत्व बात बन कि ए मरी सिपारिश कर सकता है मैं मेरा नाम बता देना इसका मीं नाम बता देना कि होला डिल्रोगोन रीति होला कि दो मौला अकि रो को यहाँ नहीं अजkhs संक्याद संक्याद अम्रिता, क्या हुआ तुझे? कहा है नाद़ला बेटा ऐसा क्या उसने कर दिया, जो तु घर की चीजा तोड़ फोड रही है उससे क्या काम है तुझे बड़ा भाई है ना आरती उतार के राखी बनना चाहते हुँ एक चाटा मारूंगी सावित्रे जवान लड़की पर हाथ क्यों उठाती हो मैं पुछती हूँ क्या हुआ बेटी क्या हुआ बताती हूं नानीमा आज तक कॉलेज में मैं सर उठाकर रहती थी आज उसकी कर्थूत की वज़े से सर जुकाना पड़ा मेरी सहीलियों के पास जाके आईस्क्रीम खाऊगी फिलीन देखने चलोगी होटल चलोगी ऐसी बातों मैं ठीक करता हूं से कॉलेज में मेरी नाख कटवा के या मुझे देख के हस रहा है हवेशा लोग तस्वीर उतारते हैं आज यह तस्वीर अपने हाप कैसे उतर गई यह क्या सर पे मौच मैं उल्टा देख रहा हूं अब यह देख यह लोग कहा चले गए अभे घर खाली कर रहे हैं हवावे चीजें उड़के आ रही है ऐसा कुछ नहीं है वो चुड़े लोग कॉलेज पहुंचके अमरिता के कान बर्दें होंगे और वो यहां के अपना रेक्शन दिखा रही है बात यही है तो क्यूं फिकर कर रहा है तेरी बेहने ना तो हिम मत करके अंदर जा हम बसका इंतजार किया हां क्या कहा बसके लिए इंतजार किया बस्टाप पे मेरी फ्रेंज से छेड़ चाड नहीं कि उसने वो सब तुम्हारी फ्रेंज थे लेकिन वो तो खुबशूरत थी देखा अंकल जी बात बदल रहा है बहानी वादे छोड़ के वहां पर जो हुआ व अरविन भी बचेगा और तेरा भी काम हो जाएगा देखा अमर्दा कैसे चुफ हो गए गेरो कवला वो क्या है वो कोई भगवात गीता जो उसका मतलब समझोगी वह जरूर कोई बुरी बात होगी आंकल जी बुरी बात है इसलिए अरवन को गुसाया और उन्हों को रैक कि नहीं है आप यहीं बेठें अभी तक चलिए अंदर चलो सावतिर अपना काम देखते हैं अंकल जी इसने जो कुछ भी का सफेज जूट है सफेज जूट भी नहीं काला सच भी नहीं तबूत के अभाव के कारण इस केस को रद किया जाता है नो फॉर्दर आर्ग्युमेंट अंकल जी मेरे बात कुछ भी हो अपने दोस्त के बेहन के साथ शराफत दिखानी चाहिए ना अमे तो लेक्टर दे रही हो तुम अपने भाई के दोस्त के साथ शराफत सरेते हैं अब भी करती हूँ मिस्टर आप जरा मेरे साथ आएंगे तुम्हें किसने बुलाया मुझे नहीं ए चाहिए तुझे बुला रही है मुझे आप ही को मेरे साथ आए ए सुन तु निदर होके अंदर जा मैं यहां खड़ा हिम्मद जुटाता हूँ आहां आहां बस मैं तो बजिया अरे कृपा य आरे होकमारोगे क्या आंती का नाम लेती दुम दबा के भागे इनको की रुक वलक मतलब ची मृत अंतर यह था और था क्यों बंद किया हमारे प्यार के बारे में सबसे दिंडोरा पितने के अलावा तुम्हें कोई काम नहीं है मैंने किसी को नहीं बोला तुमने नहीं बोल कि अब तक जो कुछ भी हुआ कृपा को बोल दिया है न अब जाकी ये भी बोल कि अ कि यह अमृता चंदरू के साथ डूएट कर रहे थी मजाक सुच रहा है मेरी जब मर्जी चंदरू के साथ डूएट कर सकती हूं तुम्हें क्या मुझे कुछ नहीं है बिचारी तु यहां चंदरू के साथ डूएट कर रही है लेकिन वह वहां किसी और के साथ डूएट कर रहा है यह सब मुझे किसलिए मैं शहर जा रहा हूं सोचा भाई बोलता जाओं बस रुको कुछ कहने वाले थे ना अगर नहीं कहा तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगी नहीं बोला तो मुझे मार दोगी बोला तो उससे मार दोगी मुझे अपनी जान प्यार ही इसलिए बोलता हूं देखो सिस्टर तुम जैसा समझती हो वैसा चंदरू भोला नहीं है उसके लिए लड़किया गन्नी की तरह है उसके चेकर में पढ़के कुछ लड़कियों को बढ़ाई भारी हो गई हाल ही में एक लड़की का पाउं भारी हो गया कौन है वो लड़की प्रताप सिंग की बेटी महेश्वरी देखो अमृता मेरे दोस्त की बहन हो इसलिए कह रहा हूं जल से जल उसको भूल जाने में ही तुम्हारी भलाई है मैं चला प्रताप सिंग जी नमश्कार मैं कौन हूँ आपको जानने की जरूरत नहीं है लखनपूर के जज राजसेखर के घर पर रहने वाला चंदशेखर और आपकी बेटी महश्वरी के साथ प्यार का कोई चक्कर है आपके चांकारी के बगएर वो आपकी बेटी को भगा ले जा प्रताम करदो अन्देयों क्यासी गारी चला रहे है अर्मेन भाया अर्मेन भाया अपने चंदु को कोई लोग मार रहे है हुआ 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 हाँ हुआ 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 किसे अिर रखरे इंदेए ठाटात ठाट सपला कर दाट दोसे ले damn किस अच्छी अचैरा अच्छी क forsk किसaking के ऩुश्यच किस कर दोज़के दोरे पिरे इंदो किस अच्छी किस क्स अचैरा कर दोरे किसा रखरे ये वासे इंदो अजड़ो। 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 अजड़ो pan घजड़ोह अजड़ो आषओ म glove उरी में अजड़ो आपangen क्या कर लेओ, यह क्या दाल लेओ, पेट्रोस, चल्भग आपके अपके यह दाली पुतर मोगें हाग लगा रहा है, चल्दी आईए, चल्दी आईए एयए, बने तु तेरा बाप हो, है उस थम्यने के टुकुडे कर डालो नहीं, नहीं, नहीं अर्विल, मत कर अर्विल, प्लीज, मत कर, प्लीज मुझे मेरे दोस्त पर हाथ उठाने का अंजाम देख लिया ना फिर कभी इस पर नसर उठाके भी देखा तो पेट्रोल कैन नहीं पेट्रोल टैंकर लाके तू और तेरे मंगले को चला डालोंगा ख़बर्दार चलना जैस अब घर पर है मेडम टूर पे गए हैं क्या बात है अर्वी ने प्रताफ सिंग के गाड़ी को जला के उनके घर पर तोड़ फोड़ क्या हो भाईजाब मैंने प्रताफ सिंग से बात किया का उन्होंने इस पी साब ने भूने मनाने की कोजिश की पर वो नहीं माने जब नई गाड़ी देने की बात की तो मांगे घरनी मत्ये प्रावलम साल हो गया कहां साल हो गया और भी बढ़ गया वो कैसे परताफ जीने मान लिये ना वो मान गय लेकिन मार खाने वाला उनका भाई अभी तक जलाय हुआ है आगे क्या होगा कुछ नहीं कह सकता कुछ दिनों के लिए उन दोनों को कहीं बाहर भेजना ये भैतर है ऐसा इंस्पेक्टर कह रहे थे तो मसूरी में हमारे घार है ना वहीं बेज़ देते हैं डाड कि ये सब क्या है उसे डर के हम क्यों मसूरी जाएं गलती उसकी है उसी के आदमियोंने चंदु को मारा था और उसके बैक को भी जला दिया था ये बात नहीं बेटे मेरी बात सुन कि चंद्रू अच्छा राड़का यह हम जानते हैं बाहर वाले नहीं जानते हैं यह देखो चंद्रू के बारे में किसी ने गुमनाम खट लिखा है कि अज़ा है है यह यह क्या है चंद्रू के बारे में बेकार की बाते लिखे बेच आए तुमने तुम ही से पूछ रहा हूँ मैंने कुछ गलत नहीं लिखा है वो लड़की चंद्रू को अपनी जाल में फांस कर आप मास होने का नाटक कर रही है पक्वास बंद कर करिपा नहीं बताता तो मैं भी इस बात से अंजान रहती करिपा ने बताया हाँ चाहे तो उसी से जाके पूछो पूछता हूं अगर गलत निकली तो यह भूल जाओगा कि तुम मेरी बेहन है कर दो कर दो कि अधर रहे कि हमारे यहां रहने से कोई गड़बर ना हो जाए चलो कुछ दिन के लिए कहीं चले जाते हैं काँ चलना है चैर जाएंगे चैर जाएंगे यानि किरपा के पास हां वो हमें बताया बिना चला गया था ना रात और रात उसके पास जाके ट्रॉंग बेड कॉफी के साथ उसे उठाएंगे कि अधर दूद लाई लो भाईया है मैं भाईया ने गुपाल हूं अंदर जाके रख दे तू सरवा आराम से सुद्वा हम भीत्री दूद रख दे पहले चे उधारी खाके बैठे बड़ा भी तक पैसा ने कि दे ले पात करता हुआ ह हुआ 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 हां हुआ हुआ है कि यह क्या मलीका शरावत फ्रेम गीत रोग दी गाओ गाओ अरे यह क्या मली का शरावत चली गई और नेहा धूपिया आ गई ठीक है नेहा धूपिया भी चलेगी नेहा क्या इस तरह क्यों देख रही हो ओ मेरा जीजा भावानी शंकर यहां है इसलिए उसे तो घोड़े और गढ़े में फारकी मालू नहीं है वह मेरी बहर से बहुत दर इस वजे से वह यहां अकेला रहता है हरे उस बेव्कुफ कंपारव ईगूली अधूक मेरी आगुस में आजाओ À Néha लिका माता हू न मुझे चुमा दो मेरे होठों पर कस्कत चुमा दो मैरा हूना मल्ली का और मैं खाई में गिर गया बचाओ बचाओ क्या कहा तू और मल्ली का खाई में गिर गया क्यों भे मैं बैवकूफ हूं और मैं तेरी बहन से डरता हूं मेरी काविलत के बारे में तू क्या जानता है लफंगे लुच्चे क्योलाच लाद मार के घर से निकाल दिया तो और तेरी बेंट सडक पर भीग मांगोगे सुबह सुबह मलीका शेरावत और नेहा दुवे की बात छोड़के चाई बना के ला क्या देखता है वे काम चोड़ कहीं क्या ऐसे चिल्लर काम के लिए तो जिम अपने साथ लाया हूं मैं तो बेहन के बात बैज़ दूगा देखो मुझे कुछ बोलेगा तो मेरी बेहन को जवाब जाना पड़ेगा उसकी पिटाई से बचने के लिए शेहर आया हूं यहां भी साला मुझे दढ़ाता है कि अधिसन नंबर क्या था नमबर टेन यहीं जगा है यह बंदा को है हो सकते हैं यहीं उसका जीजा हो भाई साब भाई साब क्रिश्णा प्रसाद है अन्दर बिष्टर पर पढ़ा सपना देख रहा होगा जा के अंदर ही मिल्ए चलांदर अधर हाँ देखा फाइट हाउस में जॉज बुश की तरह घोड़ा बेच के सो रहा है तो रुक चाप मैं उठाता हूं न एक रुपा हमने इसे यहीं उठाया तो हमें देखे खुशी के मारे पागलों की तरह चिलाने लगेगा उसका जीजा डिस्टर्ब हो जाएगा हम इसे कि यह आदमी पलंके साथ कहां गाइब हो गया जीजू जीजु गोपाल जीजु कहां है दिखाए नहीं दे रहे हैं वह लोग उन्हें ले गए तुझे ले जा रहे है क्या बाउस की तवियत खराब है जो उन्हें पलंके साथ लेगे पलंके साथ उठाके लेगे किसने ये पकड़ो मुझे क्या मलूम वो लोग तुम से मिल ले आते हैं तो जरूर कर्ज देने वाले होंगे मैं हुँ सोचकर उन्हें ले गए होंगे अभे मैं आगे चलता हूं तो पीछे आता हूं अभे हाद्मियों को भी ले आता हूं तो जाके इसके जीजा का हाल चाल पुष मैं इसकी क्लास लेता हूं कौन सी क्लास इसको शॉक ट्रीटमेंट दिये विना ये ट्रैक पर नहीं आएगा तू जा हाँ जीजा को उठाव ये न वाले तुम हो कहां है वह हो अब यार कृपा यहां आया तो वो कौन है उसका बेनोई यार कुट्टे की तरह पीड़ दिया मैंने उसे चलो माफे मांग लेते हैं अब सुरी बोलना है सुरी जाओ जानो हुआ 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 हाँ मार्या इवाँ रहो बाप्रे अरे इवाँ है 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 मुझे किताब करता है कि अब तेरी तो आज नहीं छोड़ो आज है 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 इसकी बॉनट तो पूरी तरह देमज हो चुकिए अब ये बॉनट नहीं डिक्की है मेरी धुलाई करने वाला तू है मैं तो अंजान लोगों ने तुम्हारा कितना किया ये सुनकर तुम्हें बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगाई और तुम मुझे मार रहे हो यस बॉस वो लोग दो थे दो थे जमाज गया मुझे क्यों मार रहे हो मैं तुझे जान से मारने के लिए आया था वो तो तेरी किस्मत अच्छी थी के तेरा जीजा मेरे हाथ फस गया ऐसी कौन सी गलती की मैंने क्या गलती की हमारे चंद्रों का उस प्रताप सिंग की बेटी के साथ ना जाय समन्ध है ऐसा अमृता से जूट मूट का हवा दे रहा था वह दे रहा था तो प्रताप सिंग के साथ गलत समन्ध है ऐसा अमृता से जूट बोला इसने ये सुनके प्रताप सिंग को अमृता ने खत बेजा कि देखा कैसा घुर रहा तेरी इस हरकत के लिए तुछ मार के तॉला में प्रताप सिंग के बेड़े से शारी करें तो उसे क्या ये तू नहीं पुछाएगा मुझसे पूछ मैं बताता हूं तेरी प्यारी बहन चंद्रू से प्यार करती है इश्क फरमाती है लेकिन इसने ऐसा नहीं सोचा अपने दोस्ति की भेर से प्यार करना गलत सोचा दोस्ति के नाम पर धबा है समझा इसलिए इसने उसके प्यार को कबूल नहीं किया इसने कहा मुर्दा को किसी भी तरह पीछे अठा दे मुझे सही लगा लगना क्या है यहीं सही है कोई भी सच्चा दोस्ते सही सुचेगा सच क्या है जाने बिना जल्द बाजी में तुझ पर हाथ उठाया मुझे मार्फ कर दें है तुछी नो तुमारा ना कोई बात नहीं वह भी प्रेंशिप के लिए यही ना मुझे खुशी है खुशी है या चंद्रो अम्रिता की गलती के लिए मैं माफे मागता हूं कि ए तुछ जैसा नेक इंसान हमारे घर का दामाद बने यह सिर्फ अम्रिता की ही नहीं हम सब के खुश नसीवी है ए उस उपर वाले ने हम तिनों को बनाया है फ्रेंश बनके रहने के लिए अब चाहे वह उपर वाला ही कोशिश क्यों न करे हम कभी अलग नहीं हो सकते क्या कटार इस्तमाल करोगे पेंटिंग करने के लिए नहीं मैं इसकी धार तेज कर रहा हूं किड़न काटने के लिए एक वार दो टुकड़े ब्रश पकरने वाले हाथ में कटार मुसे देखा नहीं जाता बॉस यह मुझे देदीजी उन्हें मैं काड़ा लूँगा आहा श यही रुको मैं जाकर जीजु को पता आजाता हूं ठीक है जाओ लललललललललल तुझे खुषकपड़ी पता है तुझे नोगरी से निकाल दिया नहीं बाउस ने मेरी पगार पगार चिपए बढ़ा दिया अभी तुझे यह जीक्वा अकल होता तो वह तुको पालता है मु यानि operation नहीं जीजू बिना पगार के काम करने वालों को आप्रेंटीज बोलते हैं बिना पगार के काम करने वाले कितना बड़ा आइडिया दिया है तुने एक काम करते हैं आज से हमारे यहां काम करने वाले सभी लोगों को निकाल के आपरेशन वालों को लगा देते हैं उतने लोग मेरे पास नहीं है पिलाल दो लड़के हैं चाहिए क्या नहीं ओके पर्मिशन ग्रैंटेट एक काम कर मैं उनको काम देता हूं रहने खाने के इसां तू देख लेना कल काम कहां पर है राजमहल में खाना वही देता है न वहीं यह क्रिपा कबाल का इडिया है यार कम से कम मुझे मालने वालों को मालने के लिए लिए इस्तिमाल करूंगा बिलाउन वां उनको अ Mmm बोस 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 क्यों रहे लोग आगे बोस वो की नेपर्स आगे वो लोग आगे कहा है वहां पेड़ के निचे खड़े आपको मादने का प्लान बिला रहा है चलिए एक दूंगा उलू के पठ्थे मेरी मौत आईए के जो मैं फिरते उनके पाए जाओ पेडिवान के अगर यही की बहुत हों का जाओ का जिसके शकाम मर्ण सोरा है कोशी परता है कर तो दूंब है कशवी की तरह धरा रहे हो मैंने जो अप्रंटीस के बार में कहा वो लोग आ गए अप्रंटीस कहा है कहा गाइब हो गया अरे आना तुम्हारे वज़े से मैं मार खार रहा हूं जीजु यही है ठीक ठीक है वहां क्या देख रहे हो जीजु फैंचर हो गया अच्छ फिर बच गए शाले फिर कभी मेलेगा ना तब उससे देख नूँगा येलो इससे लेकर धुलाई कर डालो किसके उनके आओ सुनों अपन दीफ लॉप एपन दीफ नहीं है अप्रेंटीस ए पी पी आर वही अवाज मंद जैसे मैं बोलता है मैं कोई परिक्षा देने जारा है जो स्पिलिंग सिखा रहे हो दोनों एक डंडे उठाओ और मेरे पीछ आ जाओ मैं उन्हें देखते ही उन पर वार करूंगा तुम लोग भी उन्हें मार मार के क्लोस कर दो यहीं तुमा बॉस को मारने के लिए उनके पीछी जा रहा हैं अधुश को वो लोग क्लोस करें उसके पहले मैं उनको क्लोस करता हूं अधुश्ण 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 देखो उन्हीं दोनों में से एक है वो रुखो देखो वो मुझे ही रूट रहा वफो कहीं इस बीच वो लोग बहुत सो खत्म तो नहीं कर दिया सोचता है भागने से तु बज जाएगा तुझे खत्म कर दूंगा कम ओन संभाल के एपनटीस लोग संभल क्या ना सुरी आ रहे हैं कम ओन चार्ज कर दूंगा है आजा वे आजा तुम दुनों नहीं मेरे बॉस को खाट के साथ किड्नैप किया था ना तुम्हें मारने के लिए मैं और मेरे बॉस निकल पड़े हैं अरे खड़े-खड़े क्या देखरे गदे मैंने क्या कहा था हां मारता हूं जीजु है हमारा गोपाल है अरे यह तो अपने गोपाल है जीजा नहीं मानने को कहा था हमने मारा बेवकुफो मैं इसे नहीं किड़ने के लिए कहा था खागने के लिए तयार हो जाओ किने अरे वही जब मैं उस दिन सो रहा था तो मुझे खाट सहीद उठा ले जाके मेरी दुराई की तो अरे किने पर साये हैं मुझे बताने वाला यहीता और तुम लोगों ने मार मार किसे ही आद मेरा कर दिया गोपाल बेटा गोपाल अरे तुझे क्या हो गया गोपाल आंखे खोल गोपाल आंखे खोल उठ्जा गोपाल उठ्जा गोपाल कुछ बोल तो सही गोपाल तुम्हारे शादी का हुए महरे बीबी कमार खांगे घार्ट हो गया है सॉरी मैं हुँ हुँ होाँ अर तुम हुआ एक एक पर किस्ट पर्साद है और मैं टेरा करन आ और तु मेरे सांद काम करने मुआ में इनलों गोपर ये लोगर ने जानते हैं कि सब हमारी यहां काम करने वाले अपंडिस लोग है हम सब एक साथ काम करते हैं इसे हम अपने साथ ले जाएंगे तो काम नहीं होगा मेंटल हो जाएंगे इसे यहीं पर छोड़ दो नहीं यार कभी ना कभी इसकी यादाश वापस आएगे और इंसान बनेगा तब यह उन लोगों को पहचानेगा और हम उन्हें पीटेगे तब तक इससे अपने साथ ही रखना होगा कम और माल गाड़ी के उलाद लोग गाड़ी के ब्रेक फेल होने से मरते हैं तू ब्रेक मार के अड़े रोको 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 अधा यहीपैलस है राजमाहल राजगराने के लोग यहीं पर रहते हैं उन्हें हमारा काम पवसंदि आया तो हम कहीं से कहीं नहीं उतर सकते क्या अपे लंगूर की ओलाद चारूख खान की पहली शो देखने के लाए हो जो इधर से दर फुदक रहे हो सास लेने की भी आवाज आई तो जान से माट डॉलूंगो मैं वो हमारे बार में क्या समझेंगे हैं और मुर्गी के अंडे को जि बहुत मुश्किल से इस पैलेस मैनेजर के हाथ पैर जोड कर एक लाक रुपी के कॉंटक्ट मिला था मैं हाथ जोडता हूं मेरी रोजी रोटी मस्चीनना अब अंदे की ओला दिखाई नहीं पड़ता है क्या ओई चिडिया सब्सक्राइब रहने वाले जंगली जनवर बेर चुछ नहीं जानता चले यार 15 दिन तो रहते हैं क्या यहां पर मीटियंग नहीं कर आयो हो क्या आरे जाका अपना काम कर ए गुरता क्या और या देखते हो बच्चे की जानलों के क्या है अजीव बात भी है उसके लिए मैं काम करता हूं या फिर मेरे काम करता है इसलिए उ आपो ला ए पिंकी पिंकी रुको ना देखो आजकल तुम बहुत शैतान हो गई हो अगर बात नहीं मानोगी तो पीटूँगी अब चल्ट हाई हाई किरो कवला क्या मैं आके एक्स्प्रेन करता हूँ अरवन क्या है मैं बाद में आता हूँ आज़िक में और सो सक्ष ऐए ऐसे कर रहा हूँ आखी मालकिन आर्या तो मैं क्या करूँ बबुवा अखिर मालकिन को समझा क्या है तूने इस प्हलेस की मालकिन है पद मेरी देवीजी आरही है गाड़ी अभी तक यहां कर यह है गाड़ी को अच्छ़ाव जल्दी से जल्दी पर राज्मारी आ रहे है लंदन में पढ़के आई है यहां कोई स्कूल नहीं है यह ले हूं बंद कर हुआ है यह यह बुढ़िया लंडन से पढ़ाय करके आ रही है बचपन में गई होगी पढ़ाय खतम करके अभी लोट रहे हैं बिचारे आरे एक लास में छे से साल पड़ी होगी अब हम सबको पढ़ा सकती है हाई मॉसी आओ पद मेरी आओ बेटी तुम भी क्या याद करोगे तुम्हारे खादेर और दो-चार दिन मैं यही रुक लेता हूँ लोंडिया को देखते ही रादा बदल दिया मिया राजघर आने का मामला है तुम्हारा गिरोक वाला यहां नहीं चलेगा लेने के देने पड़ जाएंगे तुम्हारी खाते रुक रहा हूँ आज आज मौसा जी कहा है फोन पर बात करें वेल्कम होँ वेल्कम पदमनी बेजी यह बेकार की चीज़ें किसने रखी हैं इसी ने इसी बीखारी ने रखी हैं है फ़रह यहां से नहीं नीकाला तो तुम को निकाल दूगा यह कचरा है निकाल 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 यहां से अब मंटल इस तर ग्या देख रहा है चला से लेकिजा अचला उठाव सब लेजाने के लिए कि खुमा कि मेरे आतों समा दिया ले जाओ यह सब ओज त्रमूर्शियों आजे और यह उठाके दोंगा अघए तू कहा जा रहा वहां नहीं उद्र जा कर अब्र कि ये कैसी बद्बुव है ठर्रा है क्या ये ठर्रा नहीं है सर्वार्निष है या गार्निष एक फारन साफ नहीं किया तो जो चांट्राइक कैंसल कर दूगा साब मैं हाज औरता हूं ऐसा जुलम मत कीजिए साब अरे मुफद करो खोड़े करी क्या देख रहा है जल्दी से साब करो ना साब मैं करता हूं साब तो फिर करतें क्यों नए कि पागलों को पेंटिंग काटेक्ट दिया किसने है मैंनेजर दामुँ यादो मैं हागे अप 환ickt, हम्मा अरुगी. deben वो,えて máणी? Read Sound. New at ecos filt Ha ha ha! आप जफ़ो अपनोग एवन चुपो जा यार चुपो जा एवन बसका रासना है इधर आओ यह कैसी है हाँ कैसी है है तुम से ही मैं पागलों की तरह गला फाट रहा हूं तुम खड़े-खड़े बती सी दिखा रहे हो तुझे तो है रुप जो वो सूट के सुठा कर उसके सर पर रखो है वह सब उठाकर पर मिन बिटया के रूम में रख दो अंदर अंदर आने की जरुवरत नहीं यहीं पर रख दो हेलो हेल्प प्लीज वन वन मिनेट वन मिनेट वन मिनेट वन मिनेट हमें मालू है हुआ है कि रुको हम उतारेंगे ओके हुआ है हुआ है हुआ कि अव्छा-॥ाइ़ 2037 कि अव्छान से वाला रहां पूवफ जो हुआ है जो चुछ प्राइब आप जिए चीक्ने की आवास कहां से आय थी किसी को मौत से बचाने के लिए कुछ भी करो बुरा नहीं है मुझे माफ कर देना का भटो तेरी यह हमत अब इस साबसे चीर पादमी बीटी पादमी बीटी बेटी पत्तिरी क्या हुआ वां ऐस कमीने को श्राइब काट डालो फिंप घ्ल्टी कर रहे हो रहे सुनो यार चोट अ प्रेश्ट मुझे करना चाहिए वो लो कर रहे है तुप चुप जीजु ए तुम का मूपे पपे क्या हुआ बेटी उसे छोड़ दीजिए उसने कोई गलती नहीं की छोड़ दीजिए हमारी बात सुनिये हमैं करंट लग गई हुा हुरा ऐसे सान चलाने के लिए हमने स्विच किया तो करंट लग गई छरा इस ही नख आके हमारी जीन बचाहिग दादी मा अ Tobria करन्ट लाग गया जिस प्रैलेश का मैं मैंनेजर हूं उस प्रैलेश में मेरी जान करके बेना करन्ट लगता है इंपसिबल यही सुच्छ है राजकुमारी ऊसे कुछ हो गया तो लाख रूपय का कांटर राच से निकल जाएका जाके बचाओ लाख रूपय को तो मत जो आओ तु पहले से ही मंटले बे आओ अओ कि उन्हें इसी तरह शौक लगा था और इसी तरह मैंने मारा धड़कने बंध हुई और सांसे रुख गई थी तब उन्हें अपनी सांसे दे के बचा लिया मैंने उसका अच्छा से ला दिया तुम लोगों ने कि इसे लोगों का काम इनी को मुबारक चलो चलते हैं कि इतनी आसानी से मैं तुम्हें जाने नहीं दूंगी यह मेरा पदन है यह पेदी के बोर्ड जो रंग निकालने के बाहने चमडी उधर जाएगी अगर वो रंग निकालना है तो हक्ते वर काशिक इस वर्णा में दूबो के उपालना पढ़ेगा क्यों में अभी तक नहीं गये तो फिर गया क्यों नहीं जा रहा हूं अब तुम गिर्गडा होगे तब भी नहीं रूखूंगा तुम बड़ी राजा महरा जो जो मैं तेरे सामने गिर्गडा होगा अरे चलते बनना चलो प पंपयान आँ मैंने भगाता हूं साब जी तो या करके मेरा कॉंटरक्ट केंसल मत कीजिसाब जी अगर तुम्हारा कॉंटरक्ड कांसल नहीं होना है तो इन दोनों को यहीं रखना पड़ेगा इन्हें भीस ना नहीं चाहिए रासकुमारी जी का हुकम है का, जा कभूतर एक मेरे दिखाना इसके पाउं में क्या तावीज बन ही है क्या तावीज मुझे दिखाना यह नर है के नारी जाना कलती के लिए माफी चाहती हूँ एक बार अकेले में मिलना है पदमनी हाई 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 हम खुदी आपको बिलाने वाले थे इतने में आप आगए इसलिए एक छोटा सा गिफ्ट हमारी जान बचाने के लिए हम एक थैंक्स नहीं बूलेंगे अप थैंक्स यह वेलकम बाइए देखा राजकुमारे ने क्या दिया मुझे डाइमंड रिंग है समभल के रखना कड़की में काम आएगा यह अंगोठी तुझे खुद दी उस लड़की नहीं है हाँ यार उसने अपनी उंगली से उतार के मेरे हाथ में दिया यह कोई मामली अंगोठी नहीं है उसकी मुहबबत की निशानी है यह अंगोठी लिएशानात लोगे हूं आधे लिए दियुकोष और यह और एक अप है एक बार भी फोन करके पूछा इसके बारे में जब देको फॉटिंट ओर बिजनेंस बूखे और के अब के बार हम आपके नतनी की शाधी करा के अपनी बेटी और दामाद को अपने साथ लंडन ले जाने के लिए ही आये हैं और आप कैसे हैं आई यह अंदर के लिए वहाँ अरे इसके साथ कुस्ती जो लड़ रहे हो कुझे पटा यह क्या है भॉस यह टाइम बहुं लगता है अरे यह तो घड़ी है अब यह घड़ी में भी देख सकता हूँ इदर आओ इस घड़ी को स्पिंडल से बचाओ तुभारे हाथ जो तब बड़ी महरवान होगी अब अब बोतल पके ना हाँ जमिर वाजा अरे यह बोतल की और आत कहा गया मैं आगया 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 आगय किसलिए इसे ने तो खाता बोतल पकड़ अब उसे फैक ना घंचकर अरे उसे क्यों फोड़ दिया तुमने का फेक दो मैंने फेक दिया उसके लिए यहाँ फेंकोगे अगर कोई फिसल का गिर गया तो उसकी हटी पचले एक हो जाएगी अब जाके अरे जोड़ी हो जाएग हाँ, चल, चल, तेरी तरह होगा चलो, आके उठाओ, चलो उठाओ रुकचा, रुकचा इसे कोई फूल समझाये क्या, जो हलके से पकड़ा मैंने पकड़ाए कब था पकड़ने से पहले फिलोगों ने उठा लिया गलए गहां तो प्र क्यों नहीं कहा काम करते हूँ बात करने के लिए मुशे दफना ना ने के लिए हो आखिर से तोड़ा किसे अब आप आप वो क्या है कि वो इस ने जीज़ा देज़ा है कैसा शोर है वह ताप जी 200 सालों से जिस घड़ी कु संबाल करा था उसे तुम लोगों ने थोड़ दिया वह प्रे इतनी फुरानी है किम्ति हो की सोच के मां डर गया था तुम क्या जानों किती कीमती है दादा पर दादाओं के जमाने इसे संभाल के रखा था तुम लोगों ने बरभाद कर दिया ऐसी ना है आप चीज आप कहां मिलेगी अहीं नहीं मिलेगी सिवाय कबारी के तु चुप हो जा मेंटल कहीं क्या गलती होगे माफ की के साथ जी है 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 कि अहां है में आधा पर दो कि अधाने लेकिन आगर लेकिन अगर ने कुछ ज्यादा ही पिज़र रहा हूं है अले घड़ी के तोड़ी साब बात यहीं कि मेरे लड़के इस घड़ी को समाल गई ला रहे थे जैसे आपके पर फिसले वैसे इनके हाथ भी फिसल गई साब साब अब एक पल भी लोगों को यह रहने नहीं देंगे इसी वक्त कॉंटर कैंसर करके इंको भार बेज देंगे अभी तक इन लोगों ने जो भी तोड़ा पड़ा उसका नसान कौन भरेगा तोटे सामान का हर जाना भरने तक इस टोली का एक भी आपनी महल छोड़कर बाहर नहीं जाएगा अगर यह लोग बाहर चले गए तो तुझे इंदर करतूंगा सब्सक्राइब करने के लिए बात करें के करोंगे पांगें तो तुम्हों की तोड़ दूगा पुरानी घड़िये साफ मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ आप जाईए प्लीज मैं आपका वाउचर साइन करता हूँ आप चलिए चलिए है निकलो यहां से क्या हुआ बह faj क्या देख रेयो दुख मैसूस कर रहे ओ दुखी हो रहे हो तुम क्यों दुखी होने लगे तुम लोगों को नौकरी पराके दुखी तप मुछे बुचे मुछे होना है जाओ यहां से जाओ इस गरी के साथ मेरी किसमत को भी तोर दिया कमग तोने में कहा जाओ जाओ बावाँ जाओ आपस अरे मैं मर गया में या जाओ यहां से उठीजाने के लिए पकड़ रहे जाओ अरे बाब ने आए अजया जाओ अरे तुम्हों को अलग से बोलना पड़ेगा आजा अजया अजया तुम कहा जा रहे हो तुम ही ने तो जाकर फर्निचर उठाओ अब इस तक जितने फर्निचर तोड़े काफी ने यह क्या अब और किसी फर्निचर को हाथ रहे ने निकाने मैं खबर दर अरे काम के किले कैसे पता चलेगा अरे तुम जो भी उखाड़ो बिना काम कही होगा जाओ ठीक है जलदी करो जल्दी करो भाए यहां तुम दोने कहा जले बापी ने तो ऊपर जाने के लिए जरूर नहीं यह आज़ा अंगा तुम आ आया क्वीं कभी मना करते हो जीजा जी मना फशे नहीं तुछो आहए उअ से मेरे भूदी दिवार को साफ करो तूं बार जाओ ना अरे तो बार यठे सो काम करता नहीं देखा जाओ और खाड थेस्ट खडशे अरे भूत की टराके ड़राता हा थेक से बहुत्समें ठाए धे मेरे चेरों नहीं सीनी से पृष्षै कर रहे हो कर पहां जा वहां जा वहां जा आरे in लोगों ने मेरी जान रङने की काम खांए अभाई साब और ठाप यार्ट में जोर टना यह आ रही हो दीवार को होतना लाग जायए जोर से रखवड़ो जोर से रस्युना रज़ाज। हावे बाप ने बाप, ये जब मेरी करमां का फ़ल है। पॉपहूद इस होगे। आुपु मेरे जब मेरे खें। होगे रुपूद कर मेरे जोती होता है। कि अई कि आउड़िए इस ने जान भूज के थोड़ी किया। सास नहीं हाया इसके बेहोश होगया। पानी लेके आउए। पानी अरे ये गंदा पानी है इसे फेकर साफ पाने लिया जा जल्दी कर जा मेरे जीजा के सिर्पे हाथ थोड़ा गिर गया रुप जा जा जान से माठा लूगा अर् Owen कॉई काम नीए भी नांट काम करांको सोचचा था उसका अठ्छा स्राइद तुम लोगों को काम दिया उसके लिए जप्पल जप्पल के और को आपको और रहा हूं बॉस क्या पाथ है बॉस तुम इन लोगों पर नदर रखो ओके बॉस अगर इन लोगों ने काम नहीं किया तो फौरान आपको बताता हूं बंकेर माट डालूगा ये लोग कोई भी काम ना कर पाए ये तुम्हारी दिम्हेदारी है अच्छा कि अहां कबूतर कुरियर सर्विस आ गया क्या है पढ़ो अच्छल कूट करने के लिए हो या उचल कूट करने के लिए किसने मणा किया तुमने केया था आप नहीं मेरे देखने के लिए मुझे यहां कांट्रक्टर भी कॉन्ट्रक्टर आपने भूलाए है इन लोगों को यह किसली लाया हो यह लोग ल Een तुमसे क्या बोला था बस यह नहीं तो कोई काम ने क्या लेकिन को गाना गारा तो मैं क्या कर सकता हूं गाना गारा था इसमें नहीं बुलाया है मुझे या बेटी अब गाना कौन गा रहा था कोई पेंटिंग करने वाला गलती से गाया है अगर फिर गाया तो जबान खीच लोगा नो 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 बहुत अच्छा गारा है वह गाने के लिए कहिए ना आप गाने के लिए कहता हूं अब भी गावाता हूं अब बत्मेनी बेटीने क्या का सुना नहीं गावना अब गाना अरे चुप्टाप क्यों खड़े हो आके से बुलाना पड़े गा अरे गाना गाएंगे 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 अ हं अ वह यह गाना अरे गायार आरे गाना तरहा सट्राइच वह गाना अ अ भैं बने में ऐक परिफर है अरे गाना अgelारे क्यों योंस शड़े श्यानित आइंधा हेनले तथ कि अज़िए अज़िए मैं आप साब को ऐसे खबर सुनाने मुलाओ जिसे सुनकर आप रुक सर्प्राइज होंगे आओ बेटी बद्वनी मैंने अपनी बेटी के लिए हर तरह से उसके काबिल दुल्हा ढूंड लिया और वो कोई और नहीं मेरे जिग्री दोस्त का बेटा है डॉक्टर शरत राथोर जो लंडन में प्रेक्टिस कर रहा है हलो अंकल आओ बेटी इदर आओ हाई आदी भाई साथ मुहुरत का टाइम निकल रहा है शगुन देदी आओ ओक है देदो है यह निए मुबारक हो हां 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 इस लड़की के साथ तुम्हारा मेल ठीक नहीं है वो सश्मुछ तुझसे प्याद नहीं करती वो टाइमपास करने के प्यार का नाटक कर रही है अगर मुझे नहीं लगता है कि वो खुद मान गई होगी जरूर उसे मजबूर किया होगा अबे चुपो चाँ अगर उसे किसी ने मजबूर किया तो वो इस तरह मुस्कुराएगी उसका चेरा दो देख थोड़ी भी शिकर नहीं उसकी माते पर जरूर उसकी मर्जी के साथ यह टण्से ने होतिवे बात करनी है एक खोसक और तोने के बाद मेरे बीडूम सॉप में आ जान की एक अब क्या बोलते हो मैंने जो कहां वह सच है आरविन वह लड़की मुसीबत पर इस लिए रात में हम집हें बनाया है क्या अकेले में बनाये मैं उस लड़की के यह सोचना भी गलत है चलो चल के सोते हैं सुबह होते ही घर लट जाएंगे ऐसा नहीं है चंद्रू यह लिटर हाड में गया यह लेटर जलो जलो बाहर चलते हैं जलो देखो रात को बाहर ना जाये इसलिए चंद्रू ने बांदिया है कर दो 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 आए्चे को बाहर चिया मेंद्द्रू ना जाए्चे को जलो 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 कि दूलो कि मेरा इंतजार करकर के बिचारी सोगे जड़े उठाते हैं तुका जा रहा है क्यों नहीं उठाया है तो यहीं रहे के कोई आया तो कि जा है को यह की आवासे सिगनल दे मुझे यह तो दे की तरह कैसे भी चलेगा है कि आखिक बजाए कि दिखा ओओ पर मैं सब जानता हूं तो हिम्मत से जा है चाना है ऑओ अ हुआ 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 है यह करना भूल क्या हा न हुआ बाले दो हुआ यदिन आफ हुआ हुआ आप हुआ हाँ हुआ हुआ पाया हुआ संब जो झाल! आइकाब चयो! माँ जया खुट्टी आयाए..... बखंगो! पुरूौ! मेरे लेखिक Äं於े इततेहो! उा पिलided के!! मानन कान्दियो! मानन चान्दियो!!! लोगा नहीं हो भागने वाले वो दोनों अगर नहीं आए तो तुम्हारी जान लेनेगा जाब जी सेबड़ार आरे उसे क्यों बाद कर रखा है तुम्हें मेरी जरूरत है ना उसे छोड़ दो इसे खोल दो तुम्हारी पद्व नहीं है अर्वन जबर्दस्ति उसके कबरें नहीं गया वो गया है तो उसका बुलाने पर कर दो कि नोखरानी के आते ही खुद को बचाने के लिए मासुम बनकर चिलाने लगी और अर्विन को दो शी ठेराया यह जब किसलिए अर्विन तुछ पोजा वह सश्मुष तुमसे प्यार करती है यह सब हवस की भू के आज मुझे जानना है कि रुक जाइए पहले पद्मीनी बेटी को बुलाईए इन से बाद में निपड़ लेंगे यह क्या यार इन लफोंगों के बातों पर विश्वास करके तुम मेरी बेटी पर शक कर रहा है यह वो सिर्फ तेरे ही बेटी नहीं मेरी भी है हमारी घर के बेटी पर सब के सामने कितना घटिया इलजाम लगाया है पद्मीनी ने कोई गलती नहीं कि यह साबित करना हमारा जिम्मा है कि पद्मीनी को बुलाईए देखो बेटी कल रात यहीं तुम्हारे बेडरूम में आया था जी हाँ किसले आया था नहीं पता नहीं पता तुम्हारे बुलाने पर ही तो यह तुम्हारे कमरे बें गया था हमने इसे बुलाया हम क्यों बुलाएंगे यह सरासर जूट बोल रहा है मैं जूट बोल रहा हूं जूट तुम बोल रही हो या मैं शौक लगने पर जब तुम और गई वो सब जूट है यह सब कुछ जूट था बोलो ठीक है यह सब छोड़ो यह अंगूठी किसकी है किसकी है यह अंगूठी यह अर्विंद के हाथ में कैसे आ गई यह अर्विंद को देने वाली तुम हो इसने अर्विंद के साथ प्यार करने का नाटक किया और उसके मन में आस जगाकर उसको तरपाने लगी अब सब के सामें अंचान बनकर अपनी गल्दी चुपा रही है कि इसी और की बिवी बनने वाली बस यार, कम से कम आपको सच्चा ही बाहर आ गई हमने जरूर कोई पुन्न किया है, चलो प्लीज, इनकी बातों में आकर शादी मत रोकिए, जरा सोची मौसा जी, उन्हीं जाने के लिए बोलिए सौच उहे खाके बिल्ली हच को जाने वाली बात हो गई बस कीजिए, अब इसके आगे हमारे बारे में एक भी लफ्स कहने का आपको कोई हख नहीं पंद मी नहीं, इसी को कुछ भी बोलने का हख नहीं, get out I say get out शुक्रिया यार, अच्छी महमन नवाजी की दोने चलो सुनिए अब हमारे यहां रहना चीक नहीं होगा, चलो चलते हैं चंद्रपुर, मैंने बहुत सी लड़कियों से मुझसे लाव करोगी पूचा है लेकिन तुम से ऐसा कभी नहीं पूचा, क्यूंकि मैं तुम से सच मच प्यार कर बैठा मानता हूँ यह एक गल्दी की है मैंने गुडबाई रुको, तुम्हारे दोस्ते हमारा चक्कर है बोलके हमारी शादी रुकवादी पूरी दुनिया के सामने हमारे परिवार वालों का सर जुका दिया अब सुनो अगर हमारी शादी होगी तो वो तुम्हारे दोस्त के साथ है और वो शादी इसलिए नहीं कि हमारा उसके साथ कोई चक्कर है तुम्हें उससे हमेशा के लिए अलब करने के लिए काउंट यॉर देश खालों कि अलब करें कि तुम्हें वो आई यह आई आप हम शहर से आ रहे हैं अरविन का घर यह है ना यह साहब प्रताबगार राजगरा ने कह हैं इनके घर की बेटी का अरविन से रिष्टी की बात करने आये हैं लड़की है राजकुमारी पद्वीनी यह उनके मौसा-मौसी है प्रश्रीफ आईये आईये अरविन क्यांद्रू अरविन पद्वीन के मौसा-मौसी आये हैं तुम्हारी पद्वीनी के साथ शारी की बात कर रहे हैं कि जो हुआ सब मैंने बता दिया यह गलती ढूनने का वक्त नहीं है सब कुछ हम भूलने के लिए तयार है हम एक दूसरे की आनबान और शान के बारे में बहस नहीं करेंगे क्यूंकि आपके बेटे को हमारी बेटी पसंद है और हमारी बेटी को आपका बेटा और सोचने की क्या बात है अगर आप हां कहें तो हम शगुन दे देंगे अगर शगुन का थाल लाईगे कि अगर जस्ट पद्मीने अर्वन का अपमान किया उसी वक्त अर्वन अपने दिल से उसे निकाल दिया एक अपाहिज लड़की के साथ भले वो शादी कर ले लेकिन एक दोखे पास लड़की के साथ वो कभी नहीं करेगा अधी रात को अकेली सोने वाली लड़की के कमरे में खुचकर वह यह थरकत करने वाला केरा दोस्त है हरसी गृवी लड़की नहीं यह हमारी बेटी पद्मिनी किसने वाया थरकत की अर्विन ने आपने उसके बा बार जाएए तुम्हारी चौखट पर खड़ा हूँ इसलिए कोई भी बनमानी करेगा एक चन्डरू दिखिए इतनी बेज़ती के बाद यहां रहना ठीक नहीं चलिए चलते कोई बात नहीं जो कुछ होआ हम भूल जाएंगे लेकिन आपके घर में भी शादी लाए एक एक बेटी है यह मत भूलिए हाई गौतम हाई तुम कब आए अभी अभी माने कहा कि तुम्हारी शादी के बाद हो रही है इसलिए चला आया कि उसके मन को अभी अभी ठंड़क पहुंचिए उसे फिर से जराने के लिए मांचिस लेकाया हो ए तुनो यह हमारी फैमिली मेटर है तुम जरा हम ए गौतम यह हमारा फैमिली मेटर नहीं है मेरा पर्सनल मेटर है तुम सब्सक्राइब अधिये यह बात नहीं अरविन देखो हमारे घर वाले कितने मायूस हो गए है मायूस क्यों होंगे मैंने कह दिया ना यह रिष्टा मुझे पसंद नहीं आरविन उस लड़की को प्यूं मना कर रहा है मुझे वो पसंद नहीं तुछे पसंद नहीं है तेरी दोस्त को मेरे तो घर आये महमान के साथ ऐसे बिशाते हैं हर बात प्याद नहीं होती क्या इस घर में कोई भी कुछ भी कर सकता है इस घर में किसे क्या करना है इसका फैसला करने का हक आपको नहीं है मेरे माबापको है चुपकर तुम किस से बात कर रहे हो जानते हो वो भला क्यों जानेगा उसकी नजर में पराये लोग हमसे भी बढ़कर है चंद्रू पराया नहीं है इस घर में हम दोनों एक समान है वो तुम्हारे लिए जो भी हो लेकिन इस घर की लोगों को दुख देगा तो हम चुप नही केरविन कि इतनी बार बोला है मुझे कुछ भी कहिए चलेगा लेकिन चंद्र को कोई कुछ नहीं बोलेगा एक बाद अची तरह से सुन लीजी आप लोगों से अपने आप से यहां तकी मेरे माबाब से भी बढ़ख रहे मेरे लिए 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 इतना सब सुनने के बाद य नहां से देख्या मारके निकाले हम खोद चले जाते हैं सुनिए उसका गरम खोन है इंजाने में कुछ बोल दिया उसकी तरफ से मैं आप से माफिय मांगता हूं अरे डैडी यह क्या अंकल और अंटी कितनी धुखी हो रहे देखिए आप चुप चुप अंदर जाए जाए म मम्मी डैडी को अंदर ले जाओ अरविन को जो बात पसंद नहीं वह आएंदे इस घर में कोई नहीं करेगा अब चले मा तुम भी चले अंदर चले ना चले हम लोग रिष्टा जोडने के लिए तयार हो गए इसली नहीं कि वो लड़की राज खराने की है हमारे अरविन से भूल हो गई है उस भूल को भी भूला कर रिष्टा लेकर आने वालों की बेज़द ही करके भेजना अच्छी बात है क्या उसकी जगा अगर हमारी बेटी हो मां होने के नाते कह रही हो अगर उस लड़की के आउसों को हमारे लिए श्राप न बनना है अरविन को ये शादी करनी होगी तो क्या करेगा मैं नहीं जानती इस मां की मदद कर बेटा ऐसा मत बोलिया माजी ये शादी जरूर होगे चलता हूँ क्या यार कुछ बोलना चाहता था बोल मैं जो कहूंगा तुझे पसंद नहीं आएगा फिर भी मानना ही पड़ेगा अरविन्द और पद्विन की शादी होनी ही चाहिए है हाँ चंद्रू वह अभी भी पद्विनी से प्यार कुष्टा है कि अगर तो नहीं मानेगा तो वह इस जन्ह में शादी नहीं करेगा आएजिया जयसा तुम दर्रे हो वैसा कुछ नहीं होगा पत्मनी ही नहीं कोई भी कोशिच करें अरविंद और चंद्रू कभी अलग हो यह बात नहीं है यार, वो अभी भी उस लड़की से प्यार करता है, यह बात आखिर मैं क्यों नहीं समझ पाया। यार अर्वन की खुशी के अलावर और मुझे क्या चाहिए। अगर अर्वन शादी करके हाज़ी कुशी रह सके तो पद्मिनी के जरीए मुझे कुछ भी हो जाए कोई बात में। अर्वन को किसी भी तरह मैं शादी के लिए राजी करूँगा। थैंक्स यार, थैंक्यू वेरी मुच। ए ठीक से लागा ना। अच्छा साहब। तुनों समाल के उसकी किमत जानते हूं पच्चास जार रुपिये अगर तोड़ा तो तेरा खाते में सकात लिया जाएगा। अच्छी तरह मैं जानता हूं सर, इसलिए इन गदों पर विश्यास किये बिना मैं खुद उपर जड़कर काम कर रहा हूं। अब ओई मेंटेल, इनकी बास उनीना 50,000 पच्चास हजा रुपिये। जब मैं ओके कहूंगा तभी तुझे रसी छोड़ना है, समझ गए। जब आप ओके कहेंगे तो मुझे रसी छोड़ना है, ओके। ओके। मेरा संतिराज कर दिया कमपक्त है। जाओ जल्दी से पानी लेके आओ। इतनी किल्दी चीज टोड़ा ली। बोलके दो मेरी भी नहीं हुआ अपका दिखा दी। साफ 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 करती हो गई साफ आपकरती जी। कैसे माफ कर दू। तेरे खाते में लाख रुपे चड़ गया। लाग रुपे कैसे साफ। अभी तो आपने कहा था कि पचासा जाएगा। जो तोड़ा उसका पचासदार और तोड़ना के लिए जो नया लामदा उसका पचासदार दोनों मिलाकर। यह क्या। आप नया लेके आएंगे उसकी बाद मैं उसका तोड़ूँगा। उसका नक्सर मैं अभी से पड़ू। ज्यादा मत बोलो। यहां का एककांटेंट मैनेजर दोनों मैं हूँ। ज्यादा बोलो के तो रिट और बढ़ जाएगा। नहीं साफ। ठीकी साफ। मानते हूँ ना। अब जाएए ओई इसपे पानी चड़के चिंदे क्यों कर रहे हो। इसपे पेट्रोल चड़के चिला देना चाहिए ओई मा। मैं कहा हूँ। मैं कहा हूँ। मैं कहा हूँ। मैं कहान हूँ। और मैं कहान हूँ। तुर्षन्ट कैसा ये सजावट कैसी इसी सवी है तुम्हारा मेंटल ठीक हो गया अब यह मेंटल हो गया है अब यह मेरे डामेज को अड्वार्ण सब्सक्षाओं को बिल्कुल छू नहीं पाएगा अब यह मेंटल का हूं थे जटका रगा थूड़ी दिर के लिगे फ्यूज अरे वो कंट्टिक्टर का है सब्सक्राइए थे पारिट आपको करने वाले वोदो नहीं तो है वो देखिए वोश च्रच पाके जा रहे है अगर ये शादी होनी है तो चंत्रु यहां नहीं होना चाहिए पद्विने बेटी ये क्या कह रही हो तुम अर्विन को बहुत चाहती हो इसी वज़े से बेईजद ही सहकर भी हमें शादी के लिए राजी हुए अब अगर तुम चंद्रु को यहां से बेजने की शत रखोगी तो यकिनन दिशादी रुख जाएगी रुख जानी दिजी उस और उसे मैं कर ठुकराओं मत्बिटी नहीं मौजवन जी महां इर्विन पर या कोई गुसा नहीं मेरा गुसा उस चंद्रु पर है कि जब तक वो मोचुद रहेगा यह शादी नहीं होगी विलकुल नहीं, चंदरु के बिना यह शादी नहीं होगी, किसी भी कीमत पर नहीं अगर ये बात है तो यह शादी हर्गिस नहीं होगी देखिए, आप सबको मैं आखरी बार कह रहाँ अगर यह शादी होनी है, तो इसी पलीक गर से चंदरु कुर जाना होगा सावित्री, यह अच्छा बुरा सोचने का समय नहीं है, मुहरत का वर्ट बेता जा रहा है देखो क्रिपा, क्या करूं कुछ समझ में नहीं आ रहा है, एक तरफ सगा बेटा, दूसरे तरफ मो बोला बेटा, दोनों में से किस की तरफतारी करूं, किसी न किसी तरह तु ही उसे नहीं माजी, यह शादी के लिए अरविंद को मनाने वाला चंद्रू है, यह शादी देखने के लिए हम सबसे ज्यादा चंद्रू ही बेताव है, मैं उससे मना नहीं पाओंगा, मुझे माप दीजिए, प्लीज पिपा मैं चलता हूं यार तुझे नहीं जाना जाएए, क्यों जाएगा, तेरे बिना वो यह शादी नहीं करेगा, तेरे ना होने से यह शादी रुग गई तो अरविंद के लिए बहतर होगा जो बात उस दिन मैंने तुमें कही थी, वोई बात तुम आज दोर आ रहे हो यार, इस वक्त अरविंद के शादी होने बहुत जरूरी है, मावापके इजजत को बरकरार रखना बहुत जरूरी है इसलिए मैं यहाँ से जाने का फैसला कर चुका हूँ मेरे जाने के खबर शादी की रसम पूरी होने तक अरविंद को पता ना चले इसकी जिम्मेदारी तेरी है अगर उसने मेरे बार में कुछ पूछा, तो वादा कर यार, तो कुछ नहीं बताएगा लोहु बहुत तकलिफ हो रिया ना, अब थोड़ी देर में तुम्हारी दोस की शादी है, उसे देखने की बहुत तमन्ना होगी वो कभी पूरी नहीं होगी, यह तुम्हारे किये की पहली सजा है, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, नागिंपन के डस्ते रहेंगे, तुम नहीं पचोगे कि अगर अगर उसने चाहें लाग बहाना किया हो, तुझे उसे जाने नहीं देना चाहिए था। और अगर उसने जाने की जिद की, तो मुझे नहीं बता सकते थे। सच बोल, उसने अपनी मर्जी से मेरी शादी के लिए मंजूरी दी थी या जबरदस्ती किसी ने उससे कबूल करवा लिया। अरे बोलना, मेरे माबाप ने उसे मजबूर कर दिया था क्या। उन लोगों ने कुछ नहीं कहा। तो फिर कौन। बोलो उसने मजबूर किस ने किया। मैंने ही। तो पद्मिनी से बेहत त्यार करता है, ऐसा उसे जूट बोला। तभी उसने शादी के लिए मंजूरी थी। ऐसा क्यूं कहा कमें। किसी भी तरह ये शादी हो जा इसलिए। नहीं तो तेरे माबाप चंद्रू को दोशी ठेराते। उस सोजे से शायद उसे घर से जाना भी पड़ता। तब अमृता जिंदगी भर रोती रहती। इन समसाओं के एक ही हल था तेरी और पद्मिनी की शादी। इसलिए जूट बोलना पड़ा। मैं जानता हूं कि इस इरादे से तुमने मुझ से शादी किया है। तुम्हें गलत साबित करने के लिए ही मैंने तुम्हारे साथ फेरे लिए। भगवान भी मुझे चंद्रों से जुदाने कर सकता है। अब उसके कहने के बाद ही तु मेरी पत्नी बने गी। क्जो है तुम्हें गलत साथ कि अ क्ट्चचके लिए ही तुम्हेष क्ट्चक बादेगित के वांò क्ट्चके बादेग्ट कि वोगशने मुप जाँ दुम्हें गलत वांò कि मुझे पत्नी मानने के लिए तुम्हें अपने दोस्त की मन्सूरी चाहिए तो मुझे बाहर आके मिलों पद्में कि मुझे आज तक मुझे ऐसी चिठिया बेजने वाली तुम हो ना चलो मेरे साथ चुप चाप चलो मुझे कि यह वह यह वह यह वह दमद जी इस घर में जो भी समस्या हुई उसका जिम्हेदर यह यह देखिए मुझे और पद्जिनी को लड़ाने के लिए भीजा हुआ खत है यह पढ़ लिजे खुछ जान जाएंगे की अनगी क्यों हमकी कर दो कि उस्ट कि इससे पहले भी ऐसी कई चिठ्या लिगकर प्राविनाना बना bessштय पायर eager तुम्हारे मंगनी की रात खतले कर मुझे तुम्हारे बेटरों में बствоस्ίας में वाखने लेकिन भी इसी कंढ़ंदान में जन्मी हूं लेकिन मुझसे धिसी करने वाले तुम appointed करने वाले तुम जैसे को सब नहीं कि इसके लिए मैंने ये सब किया और भी करूंगी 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 तेरी ये बचा मेरे बेटी होकर तुझा कर रहा है इसके लिए तुम इसकी जान ले लोगे क्या बेटी स्वाती तुम जाके पद्मिनी को सोरी बॉल दो देखा देखा भाई साब कितना घंबन दे इस लेट की में जा जाके माफिए मांग नहीं रहनी दीशे मोसा जी जो होना था हो गया अब सौरी बोलने से माथी पर लगादाग मिठ जाएगा या खोईवी इस्जत लॉट आएगी छोड़ दीजिए सुनो स्वाती सर्फ तुमें ही नहीं हम किसी को भी छोड़ा नहीं मानते उसकी बाबजूत अगर तुमें ऐसा लगा तो हमें माफ करतो हमारी बहन सुजो गलती हुई उसके लिए हम माफी मांगते हैं तुमें सौरी कहने की ज़रूरत नहीं वो तो मुझे कहना है उन चिटियों को पढ़कर मैं तुम्हारा दिवाना हो गया प्यार करने लगा इसी वज़े से बिना मर्जी की इस शादी हुई पिना मर्जी की शादी जहन्नम बन जाती है मेरे हाथों मांग भरा इसलिए जिंदगी मेरे साथ बिताने की ज़रूरत नहीं है पोलो अगर तुम्हें पसंद नहीं तो मैं अभी चला जाओंगा या फिर मेरे साथ रहके मुझसे बड़ला लेना चाहती हो वो भी मुझे मंसूर है लेकिन एक बात है इस मामले का कोई भी अंजाम हो वो मुझे तक रहे मेरा दोस्त चंद्रू उसका कोई कसूर नहीं है वो मुझे बेगत चाहता है इसलिए और तुमने मुझे धोका दिया इस गुस्से में तुम्हें बुरा भला कहा उस पर नाराज मत होना उन पर ही नहीं स्वाती पर भी हमें कोई नाराजगी नहीं है अगर उसने ऐसा नहीं किया होता तो आप जैसा नेक इनसान पती की रुप में हमें कहा से मिलता कि अधिया है हम जल्दी गाउन जाएंगे अपनी शादी में शरीक किये भी नहीं हमने चंद्रो को भेज दिया था हम उनसे माफी मांगेंगे पाद्मिनी यह सब सुनके मुझे बहुत कुशी हो रही है चंद्रो यह बात सुनेगा तो आपके बहुत कुश्य हो जाएगा आओ पाद्मिनी हमें माफ कर दीजिए कोई बात नहीं अर्विन ने मुझे सब कुछ बता दिया दुआ करता हूं जो भी उसने कर वैसे हो ओके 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 इसी के साथ यह समस्या खत्म अब रह गई है अमृता की समस्या जबसे हम शहर से लोटे हैं मुझे और चंद्रो को देखते ही वह अपनी स्कूटर से भागा जस्टिस श्री राजशेकर जी की सुपुत्री अमृता की शादी अर्विंद का दोस्त चंद्रशेकर के साथ सब की मर्जी से खुशी-खुशी तय की जाती है ठीक है ना संदी साब कमाल है लड़की का भाई लड़का अला बन गया होके प्रोसीड सुनो स्कूटर वाले सि शादी होने नहीं दूंगा उन दोने ऐसा का तो आप दोने चुपचा भाँ महां मिला देंगे मां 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 बच्पन से अमरिता मेरी दुलहर बनेगी कह कह कर तुम लोगोने मेरे मन में सपने सजाय थे ना अब को रास्ते का बिखर या कर उसका फति बन जाए तो मैं तो तो अपना मुबंकर ये नालाइक जल्रार तो उपर देखी डाल रही है बस अब आगे क्या करना होगा ये मुझे मालूम है अम्रिता अम्रिता क्या है भाबी अच्छा तुम यहाँ हो हाँ यह क्या भाबी आप और किच्छन की तरफ खाना बनाना जानती हैं बनाना जानते हैं लेकिन कोई नहीं खा पाएगा बिचारा मेरा भाया यह हम काट देगे, लगी हम काट देगे, नहीं बहुरा है, मातरची को पता चलेगा तो डाटेगी, और आप जाएगे अच्छा, तुम्हारी मंदी के दिन सरोजांटे का चेहरा उत्रा हुआ था, क्यूं? तुम्हारी चंद्रों के साथ शादी करना उन्हें पसंद नहीं? कैसी पसंद आएगा, उनका एक नालाइक बेटा है न, उससे मेरी शादी करवाना चाहती है वो, यानि उस गौतन से? उस उसी से, उसी मनूर्ष से और वो गधा, जब देखो लाट तपका के मेरे पीछे पड़ा रहता है जितना विदाटो कोई लाज शरम नहीं उस शैतान से मैं शादी करूँ मैं शैतान? सच तो यह है उस जैसे से शादी करने से तो बदन पे केरोसिं डाल के खुद को जलाना बहतर है लक्षमी आज जी जी चोरों से जरा हल्दी लेकर आना ठीक है तुम जाके बाहर का काम देखो ठीक है बहुराने हम ले आते हैं यूरी मुझसे शादी करने से बदन पे केरोसिं डाल के खुद को जलाना कहतर है तो जल जा कि अगर मा अगर आखा अगर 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 भाद आखा अगर अगर आखा है अमृता, क्या हुआ? मेरी बेटी को मैं बच्छाया. आपको याओ. मेरी. ठीक नो होना तु. अमृता, आज कोशे लगे बेटी? यह तो मेरी भी समझे नहीं, यारा अंकल जी. कैसे होगा? कोई जोट लगे, क्या? समझ में नहीं हरा. चलो, हमारी किसमा दच्छी में इसे भीग हो गया. रूमर में थी, कुछ नहीं हुआ. सब बटके क्या देख रहे हैं? अमृता का हॉस्पिटल है चलते, चलिए. चलिए यही. बाभी. रुक चाओ. अमृता, जब तुम खाना बना रही थी, तब इस खिटकी के पास कोई आया? मैंने किसी को नहीं देखा. तुम लोग यही थे न? तुमने किसी को देखा? हम यहाँ पर नहीं थे, बाबुजी. क्या कहा, तुम लोग यहाँ पर नहीं थी? रसोई का काम छोड़कर बाहर कहां मर गई थी? हम दोनों यहीं भर थी, माजी. बहुरानीना हम दोनों को बाहर बेजके बाहर का काम देखने के लिए कहा. सच माजी, उन दोनों की सिवा यहाँ पर कोई भी नहीं था. बस कीजिए, कुछ मत बोलिए, कोई कुछ नहीं जानता है, यही ना? मैं सबसे एक बात कहना चाता हूँ, बुच्छाए जो भी हो, यह काम यहीं बंद कर दो. तुम तो इसा करे हो, कि किसीने जानबुच कर किया हो? बिल्कुल, किसने जानबुच कर ही किया है, यह देखिए, सब आगे है तो पीछे साड़ी के पलू को आग केसे लगी? चंद्रू, रसोई घर में स्टोव के अलावा और कहां से आग लग सकती है बता, बी सिर पैर की बाते मत सोचा करो. यह बेसर पैर की बात नहीं है, यह देखिए, चली हुई तीली, यह खिड़की के पास कैसे आई, किसीने जानबुच के खिड़की से आग लगाई है, उनका निशान अमृता नहीं, मुझ से बदला लेने के लिए किसीने यह घटिया हरकत की है, यह क्या चंद्रो, घर के ल आप हम पर ही इल्जाम लगा रहे हैं, यह मेरा इरादा नहीं है, जिसने यह किया मैं उसी को बताना चाहता हूं, जो मुझ से बदला लेना चाहते हैं, वो मुझी से निपते, अगर घर के किसी लोगों को नुकसान पहुंचाया, तो मैं उसे नहीं छोड़ूंगा, चंद् क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, अंकल जी, अरे, कोई कुछ भी नहीं बोल रहा है, अमृता, क्या हुआ, बताना, अरे, और कुछ नहीं, अमृता खाना बनाते वक्त, पिछे ये साड़ी के पल्लों में आग लगई, आग लगाने वाली तुम्हारी बीवी है, ऐसा अबनी, अरे, ये सब क्या है चल रहा हुआ, अगर इसने तेरी बीव को कुछ कहा, तो उसकी बीवी तेरे घर पहला, तो उसे डाटना, वो छोड़के इसी छोड़ी मोटी बातों के लिए अपनी दोस्ती तोड़ोगे, कौन सी छोड़ी मोटी बात, थोड़ी भी देर करता तो अमृता की जान जा सकती थी, इसलिए गुसा आया, पूछ लिया, जलत है, कृपा, इसका पूछना गलत नहीं है, गुसा करना भी ग शादी तेह होने के बावजूर, पराय मर्द को खत भेजना, आदी रात को अपने बेडरूम में बुलाना, ये सब याद करता हूं तो, ए चंदरू, इन सब बातों के वज़द स्वाती है जानता है ना, पदमे ने कुछ नहीं जानती है, ये तुम बानो, मैं नहीं मानता, उसका किया हुआ चैलेंज मुझे आज भी याद है, मैं चाहिए जितना भी दूर चला जाओ, वो मुझे नहीं छोड़ेगी, मुझसे माफी मांगना एक धोंग था, तुम से रचाई हुई ये शादी भी धोंग है, बस करिये पागलपन, अर्विन तुझे बेहत चाता है, इसके तु कुछ भी कहगा उस सुनेगा, इसका फाइदा उठाकर उसकी बीवी पर इंसाम लगता है, तेरा दिमाग खराब हो गया है, दिमाग मेरा नहीं, तुम दोनों का खराब है, चंद्रू, मुझे समझने की कोशिश कर, पहले तुम अपनी बीवी को समझने की भी की कोशिवा इंसाम कोरी इंसाम के वद्याी को समझने की की को आप है, ओड बा आ, अांछ इंसाम की को आक्वार, आम इन समझने की को समझने की की की। यह क्या वहीं क्यों रुख गए अंदर आ जाओ चंद्रू भाईया बहार आके देखो तुमसे मिलने कौन आया है भाईया कहा हो जल्दी आओ ना अरे वहां क्यों रुख गए अंदर आओ एक मिलिट भाईया यह क्या चंद्रू वहां खड़े क्या सोच रहे हो आके भाईया से माफी मांगो अम्रता माफी कैसी मैं उसे ले आता हूं मुझे माफ करते अर्वंद मुझे भूल हो गई मुझे उनके बारे में ऐसे बात नहीं करने चाहिए थे मैं बहुत शर्मिंद ना हूँ अरे पगले यह तू कैसी बातें कर रहा है हम दोनों दोस्त हैं और दोस्ती में माफी और शर्मिंद गी जैसी कोई चीज नहीं होती है सिर्फ दोस्ती होती है कर दोस्ती है देख लिया मैंने जो आग लगाई उससे कौन-कौन जल गया अरे नालाए वह सो तेरी कर तो थी अगर उससे कुछ हो गया होता तो दो दिन बाद दूद महीं और फिर प्रिक्टिया का वो मर नहीं गई जिन्दा तो है ना क्यों टेंशन ले रहे हो बदमाश कभी ने तुम मैं भूल जाओंगा कि तुमेरी आउलाद है अरे गौतम आमरिता को कुछ मत कर अगर कुछ करना ही है तो चंदरु को घर से बाहर बेजने के लिए कुछ कर समझां सिर्फ इस घर से नहीं मां दुनिया से उसे भैचता हूं कि कल होने वाले बेल गाड़ियों की मुकाबले में उसका खत्म करने वाला हूं मैं जाइब जी साब जी हमका बहुत डर लगत है गाड़ी की रफसार मगर तो तो चलावे वाले के जानते खत्रा वा उसकी तुम फिक्र मत करो फिल जरूर टूड़ेगा ना तूट जाई साब चबाई क्या है माजी हमारे गाव में हर साल होने वाले इस मुकाबले में गाड़ी तैयार करने वाले हमारे घरे लो लोहर मंगल को दादिमा के हातों सम्मानित किया जाता है इस साल यह आप अपने हातों से दे दे दादिमा यहीं चाहती है लीजे दादिमा अपने हातों से दे हर साल की रिवास से हटकर पदमिनी ने अपने हातों से ये रुपया क्यों दिया जानते हो यह सब पदमिनी का ही प्लैन है यह बात पदमिनी और मेरे सवा तोई नहीं जानता और जानने भी नहीं पाए बाईयों और बहनों बैलगारियों के जिस मुकाबले का हमें बिसब्री से इंतिजार है वो अब फोड़ी ही देर में शुरू होने वाला है हमारे जिलन आधिर श्रीमान राज्शेकरजी के करकमन द्वारा इस कारकरम का सुहरान करने के लिए मैं आप सब की तरफ से उनसे विर्दी करता हूं जड़ी एक मिनट इसफार ने आप हमारे घर के तरफ से हिस्था लेता रहा है दो हमारे घर का दामात बने वारा इसलिए कि उसके बद्दे इस साल के मुकाबले में मैं हिस्सा ले रहा हूं का लग लग लोग अज आए कि अ कि है ठाप में झाह जापने है झाल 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 हुआ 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 हुआ! हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है बोल पर यह काखिर कैसे निकलाबो बोल बोल मुझे नहीं बता किसके कहरे पर यह सब तुने किया बोल बोल बोलता यह नहीं बोल नहीं बोलेगा तो इसी भट्टी में तुझे भून डालूँगा मैं बोल बोलना बोल बोल पाओ जी तुम्हार पाओ पड़तो हिंका कुछी मत करो छोड़न दो हिंका सच का है मैं बतावतो वह संदेकर इसे नीच काम करवाई है पैसा किसने दिया बोल वह कोई और नहीं राजगार आने से जो बहुरानी आई है ना पत्मीदी में से भूईने बोल नहीं तुम्हें के सामने बोल भईये कबखेल अपने आप निक्ला या तूने इकाने बोल पोल नहीं तुम्हें कर दो फिस जांसे बादा लूगा अभुला में वाजी है वाजी शॉटे करें अपर कहाँ पोला अ का शॉक्त वाजा है शॉटे मिजेत है यह चंद्रों को क्या करी ओ को अरे बोल गारी का किल कैसे निकल किया सकते दिए बोल बोल सकते हैं हमारा वक्त खराब था जो पहिया निकल गए इसलिए इसको क्यों मार रहे हो वक्त के कारण पहिया नहीं निकला इसके कारण पहिया निकला है अरे बतारा चंद्रू वो लोग पीडी दरपीडी से हमारी सेवा कर रहे हैं वो ऐसा क्यों करेंगे इसने नहीं किया इसने करवाय यह मैं जानता हूं सब के सामने उसका परदा फास्ट हो जा इसलिए यह यहां इसे लाया हूं यह देखिए मासूमियत का नकाब पैनकर जो खड़ी है यह का महाराणी यही है वो कि बेबुणिया दिलजाम नहीं लगा रहा हूं पक्के सुबूत के साथ आया हूं बोल ना वही है ना बोल जंद्रू अर्वेंद उस दिन अमृता की साड़ी में इसीने आग लगए मैंने का किसीने मुझ में भरोसा नहीं किया और अब इस रेश की बाजी में मुझे बार ने की साजिश्की है उसे अपने चान की परवा नहीं लेकिन तेरी चान जब खत्रे में थी तब तमाशा देख रही थी यह डाएन कि इसके बारे मैं बात कर रहा है पता है वो मेरी धरम पत्नी है यह तो कभी मत बूलना अपने इंतकाम के लिए अपने पति को भी बली चड़ाने को तयार है उसे उसे कहते हो पत्नी उस महरानी की अस्नियत यह बताएगा बता पाउजी रुक जाओ बाउजी रुक जाओ रुक जाओ हमार मरद्वा ने कचुनी कहा यह काम बहुरानी ने करवाया है यह बात हमीं बोल रहत ऐसा क्यों कहा तुम्हें बाउजी बात यह बोलो करें दौर्शन बाउजी ने सब्सक्राइब कर सकत क्यों ऊद्युम्हें, पाहर वालक की दौक未 Christmas यह, है जूट के बोल रही है है यह मेरी और इसकी समस्या है पाहर वालों की दखलंदाजी नहीं चाहिए मैं पूछता हूं जा तुम नहीं हमारे लिए कोई किसी से कुछ न पूछे जब से हम आये हैं तब से हम देख रहे हैं हर बुरी घटना का इल्जम हम पर लगाए जा रहा है थैंक्स पद्मिनी पद्मिनी सुनो तो ए चंद्रू यह तो क्या लगा रखा है पलभर के लिए मान भी जाओ कि वह मुझे मानना चाहती है ओके जो फिक्र उसे नहीं है वो तुझे किस लिए मरने वाला तो मैं होंगा हर चीज की एक हद होती है तुने वह हद पार कर दिया अनुद मेरी बात कर दो पद्मिनी चंद्रू की तरफ से मैं सौरी बोलता हूं उसलिए तुम्हेरे बारे में जो कुछ भी कहा है गलत है लेकिन वो इसलिए बात कर रहा है कि वो मुझे बहुत चाहता है तुमी को अच्जस करना होगा प्लीस जिसने हमारी मांग भरी है उसके हर बात हम सुन सकते हैं लेकिन पराय लोगों की बात सुनने के हमें कोई जरूरत नहीं अद्मिनी अपना बदला लेने के लिए भले अपना पती मर जाए लेकिन वो जो चाहती है किसी भी कीमत पर हासिल करने वेले डायर है कि सबके सामने की चुरू छाला इतना सब सुनने के बावजुद हम यहां कैसे रह सकते हैं हमसे नहीं होती हो तुम किस लिए दुखी होती हो उसके बातों का किस न यकिन किया कि जिस तन आपको यह एहसास हो जाया कि दोस से ज्यादा बीवी कीमती है है खबर बिजवाये हम खुद आ जाएंगे अध्ली मिरे लिए तुम भी किमती हो वो भी किमती है नहीं हम यह वो कौन चाहिए इसी वक्षासा कीजिए किसी की लिए भी उसे नहीं चोड़ सकते यानि उसकी खादर हम से अलोग हो जाना आपको मर्जूर है यहीं न अपनी धरमपती से ज्यादा महाबाप से ज्यादा उसे आहिमें देर हैं आप क्या है इसकी वजह आपको बत बनाया रखा और अगर वहीं मुझसे दूर होने वाला है तो अब भी सच्चाए को चुपाने से कोई फाइदा नहीं हम दोनों की दोस्ति की गहराई जाननी है तो तुम्हें एक सच्चाए भी जाननी होगा तुम्हें चंद्रू के बारे में बताने से पहले उसका भाई छ पल भी उसे दूर नहीं रहता था हमेशा उसे कंदे पर बिठा के गुमता था उस चोटों की कि सत्रा साल पहले मौत हो गई कि चंद्रू जान से भी ज्यादा प्यार करने वाले चोटों की मौत का जिम्मेदार कि मैं हो उस दिन मैं उसके घर क्यों गया मैं उसे खिलोना क्यों दिया मैंने क्यों कहा कि उसे सम्हाल के रखो मेरी बात सुनते ही उसे सम्हाल के रखने के लिए छोटों अपने घर के तैखाने में गया वो मैं नहीं जानता था अंजाने में मैंने तैखाने का दर्वाजा बंद कर दिया उसके बाद छोटु लापता हो गया कहकर सभी लोग परेशान हुए उसे कोई उठा ले गया सोचके सब जगध ढूंटा पर पूरे एक हफ़ते के बाद देखाने से बद्बू आने की वज़े से खोल के देखा देखाने में सास लिये बगएर चिलाने के लिए आवाज की बगएर बाहर आये बिना तड़ब तड़ब कर मरने वाली छोटु की लाश पड़ी थी वहाँ अपने भाई की लाश से लिपट कर फूट फूट कर रोने वाले चंद्रु से आखिर मैं क्या कहता मैं उसे कैसे कहता कि उसके भाई की मौत का जिम्मेदार मैं हूँ चंद्रु को अपने भाई के बदले में मैं आखिर क्या देता आखिर क्या करने से इंबिना ये पाप धोलेगा पद्विन मैं क्या करो मैं क्या करो मैं क्या करो पॉट्मनी हाँ एक मिनट मुँ मीछा कराने के लिए मार बाभजी घर पर नहीं है यह उनके लिए नहीं है अपने चंद्रू के लिए मैं बाप बनने वाला हूं सुनते ही वह बहुत खुश हो जाएगा पहले उसका मुझ मीठा करता हूं कि अर्वेश का है पारानी को बोलो क्या लुश हाएगा मेरे छूले भी ओुमाने वाना, भी इषाना भी आँऊाना भी आँऊाना भू मुटी चाहता थाना भू मुटी बज़ता भी आँ़ की अची बाला तुना कैएसे बाले तुरे कैएसे बाले को दिल किया परके समिकार मैं कि अ उससे क्यों चुपाइ bon अब में और मिंट और एं डिन का कर रहा है मेरी पास मुझे अल्देरे में क्यों रखा ऐसा मत कर मेरी पास मुझे अर्वीन तुछ ना जा चा ए छोड़ दे उसे उसे अपना गुस्सा उतारने दे मुझे कुछ हो जाए कोई बात नहीं चोड़ना चोड़ना उसे इसके भाई को मैंने तुम्हारा चाहिए क्या होगे है अरे चोड़ना उसे इसे घुस्सा उतारने दे मुझे मानने दे कोई बात ने आओ चंद्रू मानों उचे आओ ए चंद्रू मेरी पास सुन हम सब एक है हम हम जैसा कोई शब्दी नहीं है आज से तुम अलग और मैं अलग है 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 आस लुष झाल उजर है है कर दो हुआ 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 है हुआ हुआ है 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 हुआ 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 है यह क्या जी इसे क्यों मार रहा है आपका दिमाग खराब हो गया हुआ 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 है केकर चंद्रू को इस परवार सहला करने वाला भी यही कुटता है जल्बे जल्बे इनके पैरों में पढ़कर मां भी मांग ले मेलकुल नहीं किसी के पैर पढ़ने के मुझे कई सरुरूत नहीं चाहो तो उस चंद्रू की तरह इनके तल्वे चाट कर तुम यही पढ़े रो और मुफ्त के रूटिया तोड़ो गुल्पाइए को अताम छोड़ दो मां सवाज्ची तरह से सुनलो अम्रिता क्या अगर कभी शादी होगी तो मुझे होगी को अभी होगी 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 तो में अगर जिती है है अरवे! है!!!! डुशु मुच्य लो किया थाना तुने मै थिरू खुन पी जाऊंगा अर्विन चाहिए zz एल से पाने के आर्विन एटरी आले अधे बाग यहां से और दो single रह उस कौतम की बक्वास सुनके तुम क्यूं रो रही हो मैं हो ना चंद्रु चाहे जहां भी हो मैं ले आऊँगा असल में उसका गुस्टा तुम पर नहीं है तुम दुखी मत हो ना चंद्रु पहले की तरह नहीं रहे उस वार्दात के बाद वो बिल्कुल बदल चुके हैं बर्सु के आपकी दोस्ते को ठुकरा के जाने वाले वो अब मेरे प्यार के लिए लोटेंगे इसका मुझे कोई बरोसा नहीं बहिया नहीं है मृता उसे मैं मना लोंगा तुम दोनों को मिलाने की जिम्हेदारी मेरी है हुआ है हुआ है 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 चंदरू है चंदरू तो मुझे कुछ भी खर चंदरू गॉल अटाना मेरे भाई प्लीस यार मेरा गुसा अमरता पर क्यों उतार रहा है हो तुझे याद करके रोती रहती है चलना चंदू रोगाव चलते हैं प्लीज चंदू रहा मेरी बात सुना यार तेरे बीना मैं घर नहीं जाओंगा तुक्त मैंने अमर्टा को वचन दिया कि तेरे साथ ही लौतूँगा just list अबाष्गर तूँ है चंदु, मेरी बात बने है? चंदु, नुक्चा! चंदु प्लीज! प्लीज मेरी बात बनो! चंदु, चंदु! चंदु! चर्टाओ! आर्वेर्ट, जोर्थे पखड़ने, आर्वेर्ट, जोर्थे पखड़ने, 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 जोर्थे बागे! मुच्च नहीं। झोलमाजियो! rences répond आप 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 кварण आप कर दो, तो पेराना है, झाला है. मुझे मालूम था तुम्हें जरूर आओगे चलो चंद्रू अपस आ गया हाँ भाई है मैंने उसे ट्रेंस होता तो अपने आखुस देखा है किरपा उसे अर्वेन के घर ले गया है है पांच साल हो गए हैं पांच साल बाद वो फिर से मेरे जिन्दगे में रोखा वर्ट बन कर आ दिया है मैं उसका प्रांड लेकरी रहांगा कर दो औरो कि अज़ औरो गो कि अ जब दो कि अज़ जब दो कि पद्विनी अर्विन का बेटा कहा है चाओ तुम्हारा नाम क्या है चंद्रू क्यों रोड़ है अंकर जंद्रू अपर दोस्ते नहीं मिलोगें आव बोगा जा जा फड़ दो उस दिन जब ये खाई से मिला तब मैं लाश ही समझा था पद्मरी के सुहाग की किस्मत जो इसकी जान बच गई हर अस्पताल में दिखाया हर मंदर में मनत्या मांगी लेकिन इसे खोश नहीं आया एक जिन्दा लाश है चंद्रू कि अर्वेट मैं आया हूं तुम्हार चंद्रू मैं वापिस आगे हूं अर्वेंद मुझे एक बार देख न अर्वेंद अपने चंद्रू को एक बार तो देख इनकी बड़ी खुआइश थी कि आप दोनों को अपने हाथों से मिला है चंद्रू पर हम अब हम इने के आथों से आप दोनों को मिलाएंगे अपने भर हम इनकी आपने को अपने राल तोन मुझे अर्वेंगे बार दो यह लों कि आपने अर्वेंद आप आपने को अर्वेंद्रू हुआ हुआ है अम्रिता की कभी शादी होगी तो मुझसे ही होगी मैंने उसी दिन बोला था ना अब उसे इसके हवाले कर रही हो तेरी इतनी हिम्मत की तु दुबरा यहां आ जाए हमारे अर्विन का यहाल करने वाला तु है मैं तुसे जिन्दा नहीं चोड़ूगा ठीक चोड़ दो दो अर्विन की आलत का जिन्दार मैं हुआ हूँ जिसाफिली चाहिए हुआ हाव हुआ हुआ नहीं की आजाए हुआ हूए हुआ प都有 क की 5 फाहा यहाँ हुआ तराट दोल dinero हुँआ कि शोड़ को लेका ayan और परिंदावाँ थे फेका दोलamız당 चिला और शोलाऊ के नियह है का अ. का इये? मैए? कि ब कि ब को औरो कि ब कि बस्के ःखख रहां कि उडञा. कि मैए? á दू備 है.. बाइ बाइ भी या झाय भी बाइ। पमन्हों चाहिए! पर दोप्रोप्रोप! शप्रोप! पर दोप्रोप्रोप! कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ है कंजी है याँ एज वप पाराँ पाराई बाराई पाराई पाराई लुग पाराई पाराई दितल साल जुब नहाँ! क्यों ञीर!! झार! आप, आफ दूछी ही आप, आफ । उुरी आफ हाँ रपये आप पडिम आप आप कि झाल प्याट जप जग झाल कोजए जाए तार रहित रहित है सकते हैं रहए जाय हो दो भीर जाए बनोर बनोरी भर जार बनोरी चाने जाले है 아 50 1 1 2 1 1 1 1 1 1 लुट अुट इबता हुआ और यु यु कल रखई रहा हुआ। झाल झाल झाल